दोस्तों, रिव्यू करेंगे atarax 10 mg tablet के बारे में, यानी hydroxyzine hydrochloride 10 mg tablet के बारे में, और जानेंगे यह कब काम आता है, कब इसका यूज किया जाता है, क्या इसकी डोज होती है, क्या साइड इफेक्ट होती है, क्या इसकी सावधानी है। संपूर्ण रिव्यू करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, atarax 10 mg tablet का उपयोग बहुत ज़्यादा स्किन प्रॉब्लम अगर हो गई है, स्किन पर बहुत ज़्यादा रेशे हो गए हैं, लाल हो रहती है, बहुत ज़्यादा खुजली चलती है, बहुत पुराना दाद है, अगर उसमें इट्राकोनाजोल दे रखा है डॉक्टर ने, उससे आराम नहीं आ रहा, आराम आने के बाद फिर हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब छुआछूत वाली बीमारी सी हो गई है, अगर किसी को स्किन इन्फेक्शन हो गया है, वो दूसरे को कर रहा है, संपर्क में आ रहा है दूसरा व्यक्ति उसके साथ, तब इस दवा का उपयोग स्किन डिसीज को रोकने के लिए किया जाता है, स्किन इन्फेक्शन को रोकने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों, ये कई बार एंजाइटी की डिसऑर्डर में भी देते हैं। जी हाँ, एंजाइटी की डिसऑर्डर में अगर व्यक्ति अगर व्यक्ति ठीक नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब उदास रहता है, बहुत ज़्यादा उसको डिसऑर्डर हो गया है एंजाइटी, तो उसको उसमें भी ये डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। लेकिन ज़्यादातर इसका स्किन एलर्जी में इस्तेमाल किया जाता है। किस तरीके से काम करती है दोस्तों, ये कुछ केमिकल मैसेंजर होते हैं जो एलर्जी को प्रोड्यूस करते हैं, तो उन केमिकल मैसेंजर को ये रोक कर काम करती है, जिससे कि एलर्जी को आगे नहीं बढ़ा बढ़ाया जा सके। इस तरीके से काम करती है। इसके प्राइस की बात करें तो ये करीब करीब आपको तीस पैंतीस रुपये की एक स्ट्रिप, एक स्ट्रिप में पंद्रह टेबलेट आती है, हर दवाई की दुकान पर मिल जाती है। डॉक्टर रेड्डी कंपनी इसे बनाती है, डॉक्टर की सलाह से ये मिलती है, सेल्फ यूज इसका मत कीजिएगा। देखिए, डोज की बात करें तो इसकी एक पॉइंट छः किलोग्राम पर किलोग्राम के हिसाब से इसकी डोज होती है। करीब करीब अगर कोई एडल्ट पर्सन है तो इसकी एक टेबलेट को वो दिन में दो बार चौबीस घंटे के अंदर यूज कर सकता है। वैसे अगर दिन में एक टेबलेट से आराम आ रहा है तो दूसरी टेबलेट को लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसके हो सकते हैं जैसे कि मुंह सूख सकता है, चक्कर आ सकते हैं, वोमिटिंग हो सकती है, या कभी-कभी हो सकती है बदन में। ये इसके साइड इफेक्ट होते हैं। सावधानी है, अगर आपको हाइड्रोक्लोक्सा hydroxyzine से एलर्जी है तो इस टेबलेट का यूज़ मत कीजिएगा। अगर आपने कोई अदर ब्रांड में ले रहे हो तब भी इसकी डबल डोज आपको नहीं लेनी है। प्रेगनेंसी ब्रेस्ट फीडिंग में डॉक्टर की सलाह से यूज़ करनी चाहिए, सेल्फ यूज का मत कीजिएगा। एल्कोहल के साथ भी इसका यूज़ नहीं करना चाहिए, रिएक्शन हो सकता है। ये इसकी सावधानी है। दोस्तों, ये एटारेक्स 25 मिलीग्राम में भी आती है, 50 मिलीग्राम में आती है, 100 मिलीग्राम तक ही आती है, वो डिपेंड करता है कंडीशन को देखते हुए। तो फुल रिव्यू था, कमेंट बॉक्स में बताइएगा और कौन सी मेडिसिन पे वीडियो देना चाहते हैं। वीडियो पूरा देख लिए। बहुत।